हेलो दोस्तो आप लोग देख रहे हैं मेरा यूटूब चनल आए आप लोग को मेरा यूटूब चनल में स्वारत है दोस्तो सेंटीपीट यानि कंखजूरा इस पृत्वी के सबसे पुराने जीवों में से एक है सूत्रों की मानने तो इन जीवों के कुछ जीवाश में भी पाये गए हैं जो 400 मिलियन वर्षों से भी जादा पुराने हैं ये कनखजूरे दुनिया के लगवग हर इसों में पाये जाते हैं लेकिन सबसे जादा ये उस निकटी बंदी वाले जगों में पाये जाते हैं अगर बात करें के आकार की तो समाने कनखजूरे जो हम अपने घरों के आसपास देख लेते हैं वो लगवग देड़ से दो इंच तक लंबे होते हैं लेकिन इस दुनिया में कनखजूरों की बड़ी प्रजातिया भी पाये जाती है जिनका आकार लगवग 12 इंच तक होता है अगर ये कनखजूरा किसी को काट ले तो उससे चोट लग सकती है लेकिन उसके मूँ में जहर नहीं होता बलकि इसके खतरनाक पंजो में जहर होता है अगर ये अपने शिकार को पंजो में जगर ले तो थोड़ी ही देर में उसे लखवा मार जाता है और अगर बात करें इनकी प्रजातियों की तो उस दुनिया में इनकी लगबक 8000 प्रजातियां पाई जाती है लेकिन कि आपको पता है कि इन कन खजुरों का जन्म कैसे होता है अगर नहीं तो इस वीडियो को पुरा ज़रूर देखना लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपको बता दो कि इससे पहले मैंने बहुत से जानौरों के जीवन चक्रे की वीडियो बनाई हुई है जिस पर आप सभी का बहुत प्यार मिला और आज हम आपके लिए एक और जीवन चक्रे के साथ ये वीडियो लेकर आए हैं हमें उमीद है कि आप इस वीडियो को भी वैसा ही प्यार देंगे तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तो कंखजूरे एक ऐसे जीव हैं जो अकेले रहना पसंद करते हैं लेकिन जब इनके मिलन का समय आता है तो ये अपने साथी की तलाश में निकल पड़ते हैं और जैसे ही इने कोई साथी मिल जाता है उसके बाद ये दोनों कंखजूरे जिनमें एक नर और मादा होती है ये दोनों अपने एंटिनास और पंजो की मदद से एक दूसरे का परिक्शन करते हैं ये ऐसा इसे ले करते हैं ताकि इने इस बात की तसली हो जाए कि मिलन के दौरान इने एक दूसरे से खत्रा तो नहीं और जैसे ही इने इस बात की तसली हो जाती है उसके बाद ये मिलन की प्रकरिया शुरू कर देते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं और इनका ये मिलन कुछ मिंटो का होता है ये मिलन तब तक चलता है जब तक नर अपना सारा स्पंक मादा के शरीर में ट्रांसफर नहीं कर देता तो जैसे ही इनके मिलन की प्रक्रिया पूरी हो जाती है उसके कुछ दिनों बाद ही मादा अंडे देने की अवस्था में आ जाती है और इस दोरान मादा नमी और अंधेरे वाले जगों की तलाश करती है जहां ये अपने अंडे दे सके दोस्तों आपको बता दूँ की इनकन खजूरों को अंधेरे और नमी वाले जगह बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं जहां ये अपना ज़्यातर समय बिताते हैं अगर आप थोड़ा ध्यान से सोचें तो आपने अभी अपने घर के आसपास कोई भारी चीज या बड़े पत्थर को ज़रूर हटाया होगा जिसके पीछे आपने कौकरोच और इन कन खजूरों को ज़रूर पाया होगा और जैसे ही आप किसी चीज को हटाते हैं ये तुरंत वहाँ से भाग कर फिर से किसी दूसरी चीज के पीछे छिप जाते हैं क्योंकि ये हमेशा सही ऐसे ही जगों में रहना पसंद करते हैं तो जैसे ही इने कोई नमी या अंदेरे वाली जगा मिल जाती है उसके बाद ये अंडे देना शुरूर करती है जैसा कि आप देख सकते हैं कि किस तरह ये अपने अंडे दे रही है इनके अंडे बहुती छोटे और गोल होते हैं और ये एक बार में 25 से 30 अंडे दे देती है तो जैसे ही ये अपने सारे अंडे दे देती है उसके बाद ये अपने अंडो पर कुंडली मारकर बैड़ जाती है ताकि कोई दूसरा जीव उसके अंडो को नुकसान ना पहुँचा सके और ये ऐसा तब तक करती है जब तक अंडो से बच्चे बाहर ना आ जाए आपको बता दूँ कि बच्चों को बाहर आने के लिए दो से तीन हफ़तों का समय लग जाता है और जैसे ही वो समय पूरा हो जाता है उसके बाद अंडो से बच्चे बाहर निकलते हैं और इन बच्चों को निम कहा जाता है तो जैसे ही इन बच्चों का जन्म हो जाता है तो ये बिल्कूल वैस का कन खजूरर की तरह ही दिखाई देते हैं लेकिन इन में बहुत से अंगों का विकास होना बाकी होता है जिसके बाद ये छोटे मोटे किड़ों को खाना शुरू करते हैं और बढ़ते समय के साथ ये अपनी तोचा को भी बदलते रहते हैं आपको बता दूँ कि ये 5-6 बार अपनी तोचा को बदलते रहते हैं जिसमें एक से दो महिनों का अंतर होता है और जब जब ये अपनी तोचा को बदलते हैं तब तब इनके नए अंगों का विकास होता है और जैसे जैसे समय और आगे बढ़ता जाता है ये बड़े किड़ों को खाना शुरू करते हैं और इस तरह ये एक से दो सालों में फूरी तरह से वैस्क हो जाते हैं जिसके बाद ये फिर से अंदेरे और नम जगों को ढून कर अपना बसेरा बनाते हैं और शिकार करने के लिए ये जातर रात में ही सक्रिया होते हैं और जब ये शिकार करते हैं तो ये पत्तों के बीच या चट्टानों के नीचे छिपे रहते हैं और जैसे इनके मिलन का समय आता है तो ये अपने साथी को ढूंड कर फिर से मिलन की प्रक्रिया को अन्जाम देते हैं जिसके बाद एक बार फिर इनके जीवन चक्र की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और अगर बात करें इनके जीवनकाल की तो इनका जीवनकाल 5-6 वर्षों का होता है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए स्क्रिन पर आ रही वीडियो या फिर डिस्क्रिप्शन में देगे लिंक को चेक कीजिए मिलते हैं गली वीडियो में तब तक के लिए बाई